नमस्कार, हार्दिक अभिनंदन। आप सभी हमें देख रहे हैं C I T N C R T द्वारा प्रसारित लाइव इंटरैक्टिव सेशन में, और इस सेशन में ई विद्या चैनल नंबर 10 के ज़रिए हम कक्षा 10 के बच्चों के लिए साइंस में एक बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक लेकर आए हैं। इस इंटरेस्टिंग टॉपिक में हम Electricity को जानेंगे। ये चैप्टर है Electricity का और आपको बताएंगे कि कैसे Electricity वर्क करती है। आप देखते होंगे कि घर पर कभी-कभी आप स्विच के साथ अगर खेल रहे हैं तो पेरेंट्स आपके आपको समझाते होंगे कि बच्चों आपको करंट लग सकता है, या फिर कभी-कभी ये भी कहा जाता होगा कि आप गीले हाथों से स्विच को, प्लग को मत छूइए। तब ज़रूर आप सोचते होंगे कि ऐसा क्या है और ये Electricity कैसे फ्लो हो रही है, कैसे करंट पास हो रहा है। ये सभी क्वेश्चन ज़रूर आपके मन में भी आते होंगे। अब आप कक्षा 10 में हैं तो अब इस विषय को गहन, अ, तरीके से जांचना और इसकी समझ रखना बनता है। तो कक्षा 10 के बच्चों के लिए ये सत्र रहेगा साइंस का और Electricity हमारा विषय। आपके मन में जितने भी प्रश्न हो आप हमें लिख सकते हैं, हमें आप मेल कर दीजिए अपने सभी प्रश्न हमारी मेल आईडी पर। हमारी मेल आईडी है D T H dot class ten at the rate C I E T dot N I C dot I N, या फिर आप हमें कॉल कर सकते हैं। इस लाइव कॉल के ज़रिए आपके प्रश्नों को हम सत्र में शामिल करेंगे और आपके नाम के साथ करेंगे। हमारा फ़ोन नंबर है 8800440559। ये सभी जानकारी हर सत्रों की तरह इस सत्र में भी स्क्रीन पर फ्लैश हो रही है, तो आप जब भी चाहें सत्र के दौरान हमसे पूछ सकते हैं अपने सवाल। और यकीन मानिए हमारे साथ जो अतिथि हैं, हमारी जो विशेषज्ञ हैं, उन्हें बहुत खुशी होगी आपके सभी प्रश्नों का जवाब देते हुए। चलिए बिना किसी देरी के चलते हैं अपने एक्सपर्ट के पास। मैम मिस सुरभि भार्गव हमारे साथ हैं। मैम हार्दिक अभिनंदन।
Thank you, thank you Srijan.
Uh, ma'am PGT physics हैं, TPS Mathura road Delhi school से हमारे साथ हैं। So ma'am, first of all I want to know why we what we learn in this chapter, what is the learning outcomes of this chapter. So ma'am please.
Thank you, Srijan. I am very delighted to be here with all our viewers and I welcome you to our session on electricity for class 10. Let us discuss the learning outcomes. जैसा कि आप देख सकते हैं, in today's session the learner will be able to define electric current.
Hmm, yes.
Electric current क्या होता है उसके बारे में हम जानेंगे।
Hmm,
Recognize the components of an electric circuit. एक इलेक्ट्रिक सर्किट किन किन चीज़ों से मिलके बनता है और उसमें करंट कैसे फ्लो करता है, इस बात को हम समझेंगे। And then develop the meaning of resistance using Ohm's law. Ohm's law जो कि एक बहुत बेसिक लॉ है रिलेटेड टू Electricity, उसके बारे में जानेंगे और उसी से डिराइव करेंगे रेजिस्टेंस का मतलब।
hmm, जी, तो बच्चों ये तो रहा हमारे आज के विषय का सरल शब्दों में परिचय। ये सभी आप आज के सत्र के बाद जान पाएंगे। तो चलिए मैम से एक एक करके सभी बातों पर जानना शुरू करते हैं।
ओके, सो सबसे पहला सवाल जो हमारे मन में उठता होगा वो होगा what is electricity? Electricity आखिर है क्या? ये करंट लगता कैसे है और कैसे हमारी इलेक्ट्रिकल डिवाइसेस जिनसे कि हम आज की तारीख में बिल्कुल घिरे हुए हैं, ऐसा लगता है मानो Electricity के बिना, इलेक्ट्रिकल डिवाइसेस के बिना हमारी लाइफ पॉसिबल ही नहीं है।
हम्म।
तो सृजन, आप बता सकते हैं कोई भी ऐसी पांच चीज़ें जिसके बिना आपको लगता है कि आपकी लाइफ पॉसिबल ही नहीं हो सकती?
हम्म। जी। हम्म। बिल्कुल मैम, हम अ, यकीनन Electricity के बिना आज के टाइम में सोच पाना भी मुश्किल है। ऐसे में सबसे पहले हम देखते हैं कि हमारा लैपटॉप और मोबाइल का चार्जर, क्योंकि हमें अपने दोनों ही डिवाइसेस को चार्ज करना है, क्योंकि गर्मी है तो फ़ैन, एसी, कूलर्स जो भी हमें कूल कर सकें।
जी।
विदाउट टीवी भी हम इमेजिन नहीं कर सकते बिकॉज़ ये एक आपका और हमारा जुड़ने का ज़रिया भी है।
जी।
सो मैम ये सभी डिवाइसेस।
बिल्कुल, रेफ्रिजरेटर हो गया, ट्यूबलाइट्स हो गया, फैंस हो गया, बिल्कुल बेसिक नीड्स बन गई हैं और ये सारी की सारी वर्क करती हैं Electricity पे।
हम्म। जी।
सो Electricity आखिर है क्या? बहुत ही सिंपल वर्ड्स में it is just a form of energy. कैसी एनर्जी जिसको हम कंट्रोल कर सकते हैं अपनी कन्वीनियंस के हिसाब से।
हम्म।
और आज आप देखें तो कोई भी सोसाइटी का ऐसा स्फीयर नहीं है जहाँ पे Electricity का यूज़ ना हो, whether they are hospitals, industries, schools, houses, everything. So electricity is just a very controllable and convenient form of energy.
हम्म।
अब Electricity को आगे डिटेल में समझने के लिए हमें एक बेसिक चीज़ समझनी कर पड़ेगी और याद भी करनी पड़ेगी जो कि आपने प्रीवियस क्लासेस में भी पढ़ी होगी, which is called electric charge. Electric charge क्या है और कहाँ होता है? एटम के स्ट्रक्चर में आपको याद होगा, एटम के स्ट्रक्चर में there is a nucleus at the centre.
हम्म।
Nucleus में होते हैं दो तरीके के चार्जेस, वन इज प्रोटॉन जो कि होते हैं positively charge and one is neutron जो कि चार्जलेस होते हैं, न्यूट्रल होते हैं। बट उनके न्यूक्लियस के अराउंड इलेक्ट्रॉन्स रिवॉल्व करते हैं ऑर्बिट्स में, फिक्स्ड ऑर्बिट्स में। So basically there are two types of charges, one is electron which is negatively charged and the other is proton which is positively charged.
हम्म।
अब ये चार्ज की वजह से ही इलेक्ट्रिक करंट होता है। चार्ज जिसको हम यूजुअली एक क्यू नामक सिंबल से डिनोट करते हैं, उसका ऐसा यूनिट होता है कूलम। और जब ये इलेक्ट्रॉन्स जो कि घूम रहे हैं ऑर्बिट्स में एक जगह से दूसरी जगह एक वायर में मूव करेंगे from one place to another within the wire, तब वो कहलाएगा current.
हम्म, हम्म।
Stationary charge is not current, only a moving electron constitutes current.
लेकिन conventionally, traditionally direction of current माना गया है फ्लो ऑफ पॉजिटिव चार्जेस, ना कि इलेक्ट्रॉन्स। तो पॉजिटिव चार्ज वायर में जिस साइड से जिस साइड जा रहा है, that is the direction of electric current.
हम्म।
So ये बेसिक सी बात है ना। इलेक्ट्रिक करंट की अगर हम डेफिनेशन की बात करें तो it is nothing but the flow of charge in a given amount of time. एक गिवन टाइम में जितना चार्ज फ्लो किया from one position to another, उसको हम बोलेंगे इलेक्ट्रिक करंट, और वही हमारी सारी डिवाइसेस में फ्लो कर रहा है। इस करंट का एसआई यूनिट अगर डेफिनेशन से देखें क्यू बाय टी, तो होता है कूलम पर सेकेंड, जिसको हमने एक साइंटिस्ट के नाम के ऑनर में नाम दिया है ampere. So ampere is the SI unit of electric current. अब आपके सामने स्क्रीन पर एक छोटा सा सिंपल इलेक्ट्रिक सर्किट है।
हम्म।
ऐसे बहुत सारे सर्किट्स हमारी डिवाइसेस में होते हैं, पर आज हम स्टार्ट करेंगे एक सिंपल से इलेक्ट्रिक सर्किट। डायग्राम में अगर आप देखेंगे तो एक बल्ब आपको दिख रहा है, देयर इज़ अ स्विच जो आपको दो डॉट्स के बीच में जुड़ा हुआ दिख रहा है, और एक साइड में आपको दिख रहा है एक बड़ी लाइन और छोटी लाइन। प्रीवियस क्लासेस में आपने ये सिंबल्स को पढ़ा है। जो छोटी लाइन और बड़ी लाइन है that is nothing but a cell. आप अपनी घड़ी में सेल डालते हैं तो घड़ी चलने लगती है, आप अपने रिमोट में सेल डालते हैं तो वो चलने लगता है।
हम्म।
That means this cell is giving that energy to the circuit for the flow of charge. तभी आपकी डिवाइसेस चल पड़ती हैं जब आप सेल्स को डालते हैं। सो, यहाँ पे आपको एक डिमॉन्स्ट्रेट करना चाहेंगे छोटा सा circuit which we have here. इसमें ये तीन चीज़ें हैं। वन इज़ अ सेल जो कि यहाँ पे लगा हुआ है अपने सेल होल्डर में। There is a small bulb over there जो हमने यहाँ पे एलईडी यूज़ किया है, and there is a switch जो कि ऑन ऑफ करता है, या तो ये इसमें से करंट पास होने देगा या नहीं होने देगा। Right now this switch is in an off position, तो इसलिए आप देखेंगे ये बल्ब जल नहीं रहा। Now when I am going to push this switch it will come in the on position, और आप देखेंगे कि ये सर्किट काम करने लगेगा और ये बल्ब जल जाएगा। So let's see, so I am switching it on, can you see ये एलईडी जल गया है।
Yes ma'am, it's visible.
That means now electric current is passing. जब हमने ये फिंगर हटाई, now the switch is again off and current is not flowing. So बहुत ही सिंपल सी बड़ी इंटरेस्टिंग एक्टिविटी है। Now the current is flowing in the circuit और ये बल्ब जल गया है। So this is what a simple circuit is. अब क्लास 10 के हिसाब से, अब आप क्लास 10 में हैं, so you have to go a little further और आपको और भी थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स सर्किट समझना होगा। मान लीजिए मैं आपसे क्वेश्चन पूछूं कि इस सर्किट में कितना करंट फ्लो कर रहा था, क्या आप मुझे बता पाएंगे?
हम्म।
So in this small simple circuit हम नहीं बता पाएँगे।
No ma'am.
That means we have to add some device जो कि ये मेजर कर सके इसमें कितना करंट जाएगा। So for that we have another device which is called an ammeter. Am आता है एम्पियर वर्ड से, क्योंकि एम्पियर इलेक्ट्रिक करंट का यूनिट है। तो am plus meter, meter means to measure. So जो भी डिवाइस मेजर करे current, that is called an ammeter. आपको मैं यहाँ पे दिखा सकती हूँ, there is an ammeter which looks like this. So आप देखेंगे ये एक छोटी सी इलेक्ट्रिक डिवाइस है which is usually used in physics laboratories. इसके अंदर आप देखेंगे देयर आर कैलिब्रेशंस, यहाँ पे कुछ मार्किंग्स लिखी हुई हैं विच विल टेल मी कितना करंट फ्लो कर रहा है, और यहाँ पे एक सिंबल ए लिखा हुआ है।
Hmm. Yes.
ए का मतलब है एम्पियर, दैट मीन्स ये डिवाइस मेजर करती है करंट, राइट।
Hmm, hmm.
सो इसको अगर मैं सर्किट में ऐड कर दूँ, लगा दूँ, तो मेरे को ये वैल्यू दे देगी करंट की, जितना करंट उस टाइम उस बल्ब में से फ्लो हो रहा है।
Hmm.
So on your screen if you will see there is a circuit which is given, जिसमें कि हमारी वही तीन कंपोनेंट्स हैं, एक सेल, एक की और एक बल्ब। बट उसके साथ हमने एक और चीज़ लगाई है जो कि आपको दिख रहा है A in a circle, that is the symbol of ammeter. जब भी हम सर्किट में सिंबल के थ्रू बनाते हैं तो हम एममीटर को ऐसे शो करते हैं।
Hmm.
So ammeter measures the current in the circuit. और आप देखेंगे कि ये जो है वो बिल्कुल बीच में सबके साथ लगा हुआ है एक ही लाइन में। इस तरीके के कनेक्शन को कहा जाता है series connection.
Hmm.
So ammeter is always connected in series in a circuit.
Okay. Hmm.
So इस तरीके से हम एक करंट की वैल्यू को मेजर कर पाएँगे In the circuit.
जी। मैम, क्या एम मीटर का यूज़ कुछ इसी अ, तरह से होता है कि जब हम देखते हैं हमारे घर अ, कोई हमारा बिजली का बिल अगर अ, अ, मापने आया है, मेजर करने आया है, so they have that ammeter?
They have devices. आप अगर आप देखेंगे हमारा जो हाउस का सर्किट होता है उसमें बाहर फ्यूज़ के स्विचेस होते हैं और उन सबका कनेक्शन मेन बिल्डिंग के कनेक्शन में जाता है।
हम्म। जी। हम्म।
सो, वो मीटर्स लगे होते हैं इंडिविजुअल हाउस होल्ड के, तो वहाँ पे इस तरीके का एमीटर लगा होता है जिसमें कि वो बस रीडिंग मेजर कर देख लेते हैं।
Clear ma'am. हम्म।
वहाँ पे वो डिजिटल होता है, ये एनालॉग है। एनालॉग मतलब यहाँ पे आपको देखना होगा कि कितनी वैल्यू आ रही है।
हम्म।
लेकिन जैसे डिजिटल क्लॉक होती है और एक हमारी दूसरी क्लॉक होती है जिसमें लाइंस बनी होती हैं 12, 1, 2, 3, और डिजिटल में डायरेक्ट नंबर आता है।
हम्म।
सो, आजकल जो Electricity नापने के तरीके हो गए हैं हाउस होल्ड्स में, वो डिजिटल मीटर्स लगे होते हैं।
Yes ma'am. हम्म। जी।
So these are laboratory ammeters.
हम्म।
सो साइंस मैम इसीलिए वाकई बहुत इंटरेस्टिंग लगता है क्योंकि यहाँ हमारे हर क्वेश्चन को जस्टिफाई करने के लिए एक साइंटिफिक आंसर होता है। Thank you so much for that ma'am, आगे भी आपसे जानना चाहेंगे।
ji ji राइट। सो इसी कॉन्टेक्स्ट में अब करंट के बारे में हमने जान लिया। एक और बहुत ही इम्पॉर्टेंट फिजिकल क्वांटिटी है जो कि क्लास टेन में आपके लिए नई होगी, आप पहली बार आज इसकी बात करेंगे, which is called potential difference. अगर आप स्क्रीन पर देखेंगे अपने तो पोटेंशियल डिफरेंस मतलब, और आप एक देखेंगे अब इस सर्किट में आप वही चीज़ देख रहे हैं, एक सेल लगा हुआ है, एक बल्ब लगा हुआ है, बट यहाँ पे अब एक सर्कल के अंदर वी लिखा हुआ है, ना कि A. That means this device is measuring something different. और इसका कनेक्शन भी अगर आप देखें तो वैसा नहीं है जैसा एमीटर का था इन लाइन, बल्कि ये तो एक अलग से ब्रांच की तरह है।
हम्म।
अगर आप देखें बल्ब के अगेंस्ट एक ब्रांच की तरह जा रहा है।
यस मैम।
इस तरीके के कनेक्शन को कहते हैं पैरेलल कनेक्शन, जहाँ से ब्रांच आउट हो जाता है। पर ये वोल्ट मीटर करता क्या है, क्या मेजर करता है? So volt meter is another device which measures potential difference between two points. अब ये पोटेंशियल डिफरेंस क्या चीज़ है?
हम्म।
पोटेंशियल डिफरेंस होता है, मान लीजिए ये जो बल्ब लगा हुआ है, इसके एक साइड से दूसरी साइड तक मुझे एक कूलम का चार्ज ले जाना है। I have one coulomb of charge, उसको मुझे उसके एक साइड से दूसरी साइड ले जाना है।
ठीक है।
सो, उस चार्ज को मूव करने के लिए कुछ वर्क डन होगा, मतलब बैटरी जो हमारा सेल या बैटरी लगा हुआ है वो उस चार्ज को पुश करेगा from one side to another, और इसी में वो सेल कंज्यूम हो जाएगा थोड़ा। आप देखते होंगे कि सेल धीरे धीरे कम हो जाता है, then you have to replace the cell, cell use होता जाता है।
हम्म।
वो किस चीज़ में यूज़ हो रहा है? वो इन चार्जेस को मूव करने में यूज़ हो रहा है। सो पोटेंशियल डिफरेंस कुछ भी नहीं है, it is very simply the work done in moving a unit charge. Unit charge मतलब one coulomb of charge from one point to another point in a circuit. अब वो दो पॉइंट कोई से भी हो सकते हैं। यहाँ पे मैंने आपको बल्ब के दो पॉइंट्स दिखाए, एक लेफ्ट एक right, but this can be any two points in this circuit. तो उसके अक्रॉस, उन दो पॉइंट्स के अक्रॉस अगर मैं ये वोल्ट मीटर लगा दूं तो ये मुझे एक रीडिंग देगा पोटेंशियल डिफरेंस की। अगर डेफिनेशन की बात करें तो this work done is related to potential difference by the formula V is equal to W by Q. W for work done. Work done आप बहुत अच्छे से वाकिफ़ हैं, आपने क्लास नाइन में वर्क एनर्जी पावर चैप्टर में पढ़ा हुआ है। वर्क डन क्या होता है? वर्क डन का ऐसा यूनिट होता है जूल, आपको याद है? So work done upon charge मतलब जूल अपॉन कूलम। सो इसका जो पोटेंशियल डिफरेंस का ऐसा यूनिट है वो है वन जूल अपॉन कूलम, जिसको हमने एक और साइंटिस्ट के ऑनर में नाम दिया वोल्ट।
One volt. So SI unit of potential difference will be volt.
हम्म।
और इसको मेजर करने के लिए हम लगाएँगे वोल्ट मीटर। देखिए आपकी स्क्रीन पे वोल्ट मीटर दिखाई देगा अभी। बिल्कुल सिमिलर है, ये एमीटर के जैसा ही दिख रहा होगा आपको, वैसे ही रीडिंग्स हैं, लेकिन एक डिफरेंस है, यहाँ पे ए नहीं लिखा, क्या लिखा है?
बिल्कुल मैम। वी।
वी। वी मतलब पोटेंशियल डिफरेंस। तो जब भी आप इसको पैरेलल कनेक्शन में लगाएँगे अपने सर्किट में, उन दो पॉइंट्स के बीच का पोटेंशियल डिफरेंस आपको मिलेगा।
हम्म।
Okay, so this is another device जिसके बिना आपको टेंथ में सर्किट्स का पढ़ पाना बहुत मुश्किल है, तो ये तो आपको सीखना ही होगा। Okay, so volt meter measures potential difference, ammeter measures current.
जी।
अब आते हैं अगली बात पर। ये वो हम पढ़ क्यों रहे हैं पोटेंशियल डिफरेंस, करंट, अब अलग-अलग पढ़ लिया, वोल्ट मीटर, एमीटर के बारे में जान लिया।
हम्म।
सो, अब मैं आपको ये डिस्क्लोज करती हूँ कि हमने ये पढ़ा क्यों है। सो, एक बहुत ही नोन साइंटिस्ट हैं George Simon Ohm, German scientist थे, फिजिसिस्ट थे टू बी स्पेसिफिक। इन्होंने अपनी ऑब्जर्वेशन में, एक्सपेरिमेंट्स में he was able to find a relationship between current and potential difference. और ये बहुत ही इम्पॉर्टेंट लॉ है Electricity को पढ़ने के लिए।
हम्म।
कितना करंट एक सर्किट से फ्लो कर रहा है, एक मेटालिक वायर से फ्लो कर रहा है, और उस मेटालिक वायर के अक्रॉस कितना पोटेंशियल डिफरेंस है, इन दोनों के बीच में एक रिलेशनशिप निकाला ओम ने। सो, बात करते हैं ओम्स लॉ की। बहुत ही सिंपल सा लॉ है। इफ़ यू सी, आप आइडेंटिफाई कर पाएँगे इस सर्किट को, फिर से इसके सारे कंपोनेंट्स को। आपको दिख रहे होगा एक सेल नीचे की ब्रांच में, उससे कनेक्टेड एक स्विच या जिसको हम की भी बोलते हैं, और आपको दिख रहा होगा एमीटर ए सिंबल के साथ, एक वोल्ट मीटर जो कि पैरेलल में लगा है, और ये एक particular length of wire R के अक्रॉस लगा हुआ है।
हम्म।
आप देख रहे हैं आर, ये कुछ नहीं है आर, ये एक वायर है सिर्फ। उस वायर के अक्रॉस हमने ये पोटेंशियल, ये वोल्ट मीटर लगा दिया है ताकि ये मेजर क्या करे, X से Y तक वन कूलम का चार्ज ले जाने में सेल को कितना वर्क करना पड़ रहा है वो मेजर करेगा।
हम्म।
And on the right hand side you can see हमने कुछ सिंबल्स को डिफाइन किया है। अपनी NCERT की टेक्स्ट बुक में भी आपको ये सिंबल्स इसी तरह से मिलेंगे। ये जो एमीटर है वो एक सिंबल से, वोल्ट मीटर वी सिंबल से, और सबसे ऊपर आप देखेंगे रेजिस्टर वायर। ये रेजिस्टर कुछ नहीं है, एक मेटालिक वायर ही है जिसका रेजिस्टेंस हम बोलते हैं आर है।
हम्म।
रेजिस्टेंस वर्ड का मतलब तो आप अपनी इंग्लिश के नॉलेज से भी समझते हैं, जो कुछ रेजिस्ट करे। तो ये क्या रेजिस्ट करेगा? ये करंट का फ्लो रेजिस्ट करेगा। इसको हम इस तरीके के जिगजैग सिंबल से शो करते हैं।
तो जान लेते हैं कि ओम ने बोला क्या और क्या उसका, अ, स्टेटमेंट हुआ। So he said the potential difference V across the ends of a given metallic wire in an electric circuit is directly proportional to the current I flowing through it, provided, देखिए एक कंडीशन भी डाली है उन्होंने, provided its temperature remains same.
hmm.
So इसका कहने का मतलब है that potential difference V और I डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है। अब जान लेते हैं ये डायरेक्टली प्रोपोर्शनल का क्या मतलब है।
हम्म।
कहने का मतलब है कि जैसे जैसे V बढ़ेगा I भी बढ़ेगा, I बढ़ेगा V बढ़ेगा। सो करंट जितना फ्लो कर रहा है सर्किट से उसी के हिसाब से V बढ़ता जाएगा, बढ़ता जाएगा, प्रोपोर्शनली बढ़ेंगे, राइट। सो जब ये प्रोपोर्शनैलिटी साइन हमने हटाया तो हमें एक इक्वालिटी साइन लगाना होता है और आपको मैथमेटिक्स की नॉलेज से पता होगा जब भी हम इस प्रोपोर्शनल को इक्वल टू में कन्वर्ट करते हैं तो हमें एक वहाँ पे कांस्टेंट ऑफ प्रोपोर्शनैलिटी लिखना होता है on the right hand side.
हम्म।
जो आप ली-, नीचे की इक्वेशन में देखेंगे आर हमने लिखा है, आर ये वही है रेजिस्टेंस ऊपर वायर का।
ओके। हम्म।
So V is equal to I R is the mathematical form of Ohm's law. R का नाम हमने दिया है रेजिस्टेंस ऑफ अ कंडक्टर। ये वो चीज़ है, ये वो प्रॉपर्टी है इस वायर की जिससे कि वो करंट के फ्लो को रेजिस्ट करता है, वो थोड़ा सा रेजिस्ट करता है।
हम्म।
पर कंडक्टर्स बहुत अच्छे क-, क-, करंट को बहुत अच्छे से पास होने देते हैं तो उनका रेजिस्टेंस थोड़ा कम होता है।
Clear ma'am.
लेकिन अगर हम इंसुलेटर्स देखें जैसे रबर, वुड, उनका रेजिस्टेंस बहुत ज़्यादा होगा।
हम्म।
सो अकॉर्डिंगली V और I भी उनके थ्रू होंगे। इस रेजिस्टेंस का ऐसा यूनिट है in the honour of Ohm's the scientist, उसका हमने ऐसा यूनिट लिखा है ohm. So this is Ohm's law. Srijan
Yes ma'am, that's very clear. और आप जैसे कि बता रही हैं Electricity टॉपिक में हमने करंट का जाना और फिर मैम आपने एम मीटर, वोल्ट मीटर के थ्रू भी बताया कि कैसे मेजर किया जाता है Electricity के फ्लो को, और ओम्स लॉ की भी आपने बात की थी तो वो भी यहाँ पर आपने क्लियर कर दिया है।
जी जी
मैम नेक्स्ट आपसे यही जानना चाहेंगे Electricity टॉपिक में, क्योंकि एग्जामिनेशन पर्पस से देखें तो हमें बच्चों को उसके लिए भी तैयार करना है।
जी
क्लास टेंथ में एग्जामिनेशन पर्पस से कौन-कौन से क्वेश्चंस हैं जो इस चैप्टर से आ सकते हैं, आप उन पर भी बच्चों को ज़रूर बताएँ।
बिल्कुल बिल्कुल। सो जैसे मैंने बोला ओम्स लॉ बहुत ही इम्पॉर्टेंट टॉपिक है of this chapter.
हम्म।
In fact ये एक डिफाइनिंग इक्वेशन है फॉर Electricity. जो जो भी कंडक्टर्स इस ओम्स लॉ को फॉलो करते हैं वो इस इक्वेशन को फॉलो करेंगे, V is equal to I R. तो कुछ छोटे से क्वेश्चंस देख लेते हैं, जैसे What is the SI unit of electric current?
श्योर मैम।
बिल्कुल बेसिक क्वेश्चन है, रिकॉल बेसिस पे है, आपको ये याद होगा।
हम्म।
अभी हमने डिफाइन किया ampere in the honour of scientist Ampere. इसी तरह एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और है, what is the conventional direction of an electric current? हमने बताया कि इलेक्ट्रिक करंट एक्चुअल में तो इलेक्ट्रॉन्स के फ्लो की वजह से होता है, क्योंकि सिर्फ इलेक्ट्रॉन्स मूव कर सकते हैं बहुत फास्ट, लेकिन कन्वेंशनली हमने इलेक्ट्रिक करंट का डायरेक्शन माना है according to the direction of flow of positive charges, not the negative charges.
हम्म, हम्म।
ये ऐसा क्वेश्चन है जिसमें बहुत बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं।
हम्म।
वो सोचते हैं कि इलेक्ट्रॉन मूव कर रहा है तो इलेक्ट्रॉन के हिसाब से ही इलेक्ट्रिक करंट का डायरेक्शन होगा, but it is not like that. The conventional direction of electric current is taken to be the direction of flow of positive charges.
Ji.
Then devices के ऊपर ammeter, voltmeter, name the device which is used to measure the potential difference across an element of a circuit, voltmeter.
hmm.
Name the device which is used to measure the current in the electric circuit, ammeter. What is the difference between ammeter and voltmeter? How are they different?
Hmm.
So एक तो obvious distance हो गई, difference हो गया कि वो दोनों अलग-अलग चीज़ें measure कर रहे हैं। फिर से recall करते हैं, ammeter measures the electric current in the circuit and voltmeter measures the potential difference in the circuit.
हम्म।
दूसरा डिफरेंस क्या है, आप रिकॉल कर पा रहे हैं? मैंने कनेक्शन के थ्रू बताया था कि दोनों अलग-अलग तरीके से इलेक्ट्रिक सर्किट में कनेक्ट होते हैं। एमीटर कैसे कनेक्ट होता है? इन सीरीज। फिर से देखें एक बार सर्किट, आप देखिए आपकी स्क्रीन पे, how is ammeter connected? In series.
In a series, yes.
और वोल्ट मीटर कैसे कनेक्टेड है? In parallel.
Hmm.
So the basic difference in the connection is that ammeter is always connected in series and voltmeter is always connected in parallel. So ये कुछ बेसिक से क्वेश्चंस होते हैं। अब आप खुद ज़रा करिए, एक पेंसिल उठाइए और ज़रा लिखिए, draw the symbols of a cell, a resistance and a closed key.
हम्म। hmm.
जल्दी से आप पेंसिल को उठाइए और देखिए अपनी स्क्रीन पर, इसमें से क्या आप आइडेंटिफाई कर सकते हैं सेल का कौन सा सिंबल है, क्लोज्ड की का कौन सा सिंबल है?
बिल्कुल।
देखिए।
सो, अ, मैम, अ, सच में बहुत क्लियर भी था और लास्ट में जो आपने हमारे बच्चों के लिए एक्टिविटी दी है ये भी इंटरेस्टिंग है। तो आई एम श्योर बच्चों आप इस होमवर्क को करने वाले हैं और अपने फ्रेंड्स के साथ, हाँ यकीनन आप अपने, अ, पीयर ग्रुप में और अपने दोस्तों में इस सत्र का लिंक ज़रूर शामिल करें जिन्हें ये कॉन्सेप्ट अभी तक क्लियर नहीं था। तो यकीन मानिए आज के इस सत्र के बाद आप Electricity कॉन्सेप्ट को लेकर और जो है ना अपने आप को, अ, पावरफुल फील करने वाले हैं कि अब आप Electricity के बारे में सब कुछ जानते हैं। सो मैम हमारा सत्र वाकई ही बहुत बेहतरीन रहा। एज अ अगर बात करूँ एक नॉन साइंस स्टूडेंट के तौर पर मैंने सच में बहुत कुछ नया जाना आज इस सत्र में।
बहुत बहुत धन्यवाद करना चाहेंगे मैम सुरभि भार्गव का। मैम पीजीटी फिजिक्स हैं और हमारे साथ DPS Mathura road Delhi school से जुड़ी हैं। Ma'am thank you so much.
Thank you, thank you for inviting.
So बच्चों, आपने भी बहुत कुछ नया जाना होगा। यहाँ आपको बता दूं कि हम C I T N C E R T द्वारा प्रसारित एक और लाइव इंटरैक्टिव सत्र लेकर कुछ ही मिनटों में आपके साथ जुड़ेंगे। हमारा ये जो सत्र है ये कक्षा 10 के बच्चों के लिए ही होगा और हम इंग्लिश पढ़ेंगे। इंग्लिश के इस सेशन में हम पढ़ने वाले हैं एक चैप्टर, एक interesting story, two stories about flying. तो फ्लाइंग की कौन सी दो इंटरेस्टिंग स्टोरीज़ हैं इंग्लिश लिटरेचर में, वो आपके लिए जानना यकीनन इंटरेस्टिंग होगा। तो आप हमसे यूं ही C I T N C E R T के लाइव सत्रों के साथ जुड़ें PM eVidya channel number 1 से लेकर चैनल नंबर 12 पर, और हमारे ऑफिशियल यूट्यूब चैनल्स के ज़रिए भी आप हमसे जुड़ सकते हैं। आपसे एक अनुरोध और करना चाहूँगी। आप जानते ही हैं कि लोकसभा के आम चुनाव 2024 का समय चल रहा है, तो आप भी ज़रूर मतदान में हिस्सा लें, अपना कीमती वोट देकर अपना कर्तव्य निभाएं और एक भारतीय होने का कर्तव्य भी निभाएं। मैं सृजन राजपूत अपनी पूरी टीम के साथ साइंस के इस सत्र से कक्षा 10 के बच्चों से चाहूँगी इजाज़त। नमस्कार।